असलाम लेकुम, मैंने में जावेद इकपाल एवान, आज से मैं एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ प्रोग्रमिंग ट्यूटरिस में, पाइफन की सीरीज में स्टार्ट कर रहा हूँ, नॉर्मली इंसान की नेचेर होती है, पितरत है इंसान की, कि अगर वो किसी भी लेक्शन करने से पहले लाज़ी उसकी वर्द है, वो किस टेक्नलोजी पर काम कर सकते हैं उस लेंग्विज के अगहस में, तो यह सब चीज़े जानना चाहते हैं, तो मैं आज की रिकॉर्डिंग में आपको इन सब चीज़ें बड़े बताऊंगा कि पाइफन है क्या, और नंबर पर प्रोग्रामि लेंग्विज की सीरीज में किस नंबर पर आ रहा रहा है पाइफन और इसके लावा इस पाइफन की लेंग्विज को हम क्या के काम कर सकते हैं, तो आज की इंट्रॉडक्शन में इस सारी चीज़े आपको डिफाइन करूंगा, सबसे पहले आज़ अगर हम गूगल में जाके और सिफ टॉप प्रोग्रामिंग लेंग्विज इस अगर मैं लिख देता हूं, अगर मैं किसी और वेबसाइट पर देखना जाता हूं, तो यह साइड भी है, यह भी डिफरेंट है, यह साइड स्पेक्ट्रम है, तो अगर मैं यहाँ देखना ज क्या है, तो पाइटन इस व longest नमबर one पर है, पाइटन इस व경'll ब्रोग्रामि लेंगविज इसी," अगर रिफॉद फैक्टीर थे, तो इस तरह स्जिस अगर की ते डिफाकर नमबर Bul स्पी है, यह अगर तो इस तरह एकर मैं दुर्फी किसी और वेबसाइट पर देखना जा आया है उसमें क्या बात है यह आज हम डिसकस करेंगे कि लोग क्यों पाइफन की तरफ आ रहे हैं मैं बहुत सब्सक्राइब मैं डेवलिपर्स वो देखा है जो जावा पर और सीशा पर बहुत अच्छे उनकी गृफ्त है और बुड़ा अच्छा काम करते हुआ रहे हैं लेक स्लायड बस स्लायड अपर सम्झाऊंगा पहले परात है वाट इस पाइफन पाइफन है क्या पाइफनी जनल परपर्उस इंटरप्रिटिट अबजेक्ट ओरिंट एंड हाई-लेवल प्रोग्रामिंग लाइंवीज अफ्ट पर पहले बात मैं सम्झाऊंगा ठीक है जी आपजेक औरिंटेट है इसका मतलब हम इसके अंदर जो है इनकैपसुलेशन वगरद जो सेक्यूर्टी करने कर चाते हैं या क्लासेज बना चाहते हैं और उबचेक बनाना चाहते हैं तो ब्रोग्रामी लेंग्विज भी इसके अंदर यूज कर सकते हैं और हाई-ल 1991 में या बहुत कम टाइम में यह अबरी है लेंग्विज और 1991 से पहले इसका वजूद में था और इसके बाद पर लोग काफी अड़से बाद इसमें आये और रिसेंटी पिछली तक यह तो तीन चार साल में इसने एकदम मूव किया है क्यों मूव किया है क्या वज़ा थी पर इसके बात है python is designed to be highly readable या उसके language जो code यह वह रीड़वल है वसके इसको समझ सकता है English keywords frequently या इंग्लिश की जिसेंगे हम English language में बात करते हैं तो उसके keywords यह English language keywords यह frequently काम करते हैं हमें कोई साइन्टेक्स का इश्यू नहीं है बिल्कुल इंग्लिश के सामने नॉमली हम कोई भी चीज़ राइट करते हैं तो उसी तरह के दर प्रोग्रामिंग लेंग्विज के लिखी जाती है यह क מतायच आप्स यह कंस्रक्शन दißtår जो Steからज़ इसमें सब्सक्राइब के փग्लिश के अगर ।। 트ूम लाँ सकते हैं यह जोपिंग का टायप कोई भी स्कूल की अप्लिकیशन कोई भी वेव एबं अप्लिक चेंच जो डाइनमिक वेव अप्लिकेशन होगी, ERP टाइप, वो आप इसके ओपर बैठके रहके बना सकते हैं, यह वेबसाइट बना सकते हैं, डाइनमिकली सर्वर साइट, यह सर्वर साइट जो सर्वर को रिक्वेस जाए है, और सर्वर से रिस्पॉंस हाए, जैसे हमारा A.S.P.A M.V.C.A, J.S.P.A, P.H.P.A, P.R.L.A, इस तरह की आप कोई भी वेब अप्लिकेशन वेबसाइट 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 आप यहां पर डेवलप कर सकते हैं, सॉफ़र डेवलप्मेंट आप इसके बरहते हैं सॉफ़र बना सकते हैं, यह आप कोई भी जो है, वो सॉफ़एर है, बैंकिंग का सॉफ़एर है, अकाउंटिं का सॉफ़एर है, यह हर तरह का सॉफ़एर है, तो यानि डेस्टॉप अप्लिकेशन वेब अप्लिकेशन भी वेब सॉफ़एर भी बनता है और इसके लावा डेस्टॉप सॉफ़एर भी बनाए जाते हैं, पाइ यह सारी लाइब्रिरी इसका आप यूज कर सकते हैं और इसके ओपर रहते वाफ कोई भी complex mathematics application भी बना सकते हैं for developing complex scientific and numeric application यानि scientific and numeric application भी इसके create कर सकते हैं python is designed with features to facilitate data analysis and visualization यानि इसे मतलब है कि हमारे पर अगर कोई भी data है उसको हम चार्ड की शिकल में या graph की शिकल में इसको जो है वो define करना चाहते हैं कि पूरा data है उस data के अगरेंस में एक graph के अंदर सारा data आजाए या विजुलाइजेशन इसकी library भी इसके अंदर मुझूद है जिसके अगरेंस में हम जो है सारा काम कर सकते हैं और graph के अपने data को चाहिए एक्सल की फॉर्म में data है या हमारे पस डेटाबेस के अंदर data मुझूद है या पर हमारे पर अरे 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 इंदर data मुझूद है उन सब को जो है वो graph और चार्ट वगरा के शिकल में जो है वो विजुलाइज या नि इसको उम शो कर सकते हैं डिस्पले कर सकते हैं जिस्पले इसके अरे इसके बड़ी वराइटी इसके अंदर है वाई Python पाइफन क्यों यूज के जाता है देखें पाइफन आपका जो है आपके बास प्लेटफर्म इंडिपेड़नेट है या आपके उसको किसी प्लेटफर्म की ज़रूत नहीं है आपके विंडो अपरेट सिस्टम में उसके ओपर पाइफन में हम काम कर सकते हैं आप जैसे में सिंपल एक्जैमल इसके जावा जावा में भी यह खुबी थी कि जावा है कि हर प्लेटफर्म पर चलती थी लेकिन उसके अगर मुकाबले में हम देखते हैं सीशाप को या वीबी.net को तो उसके लिए ह के लिए जरूरी होते हैं कि हमारे पास जो है वह विंडो होना चाहिए जैसे मतलब जहां विंडो नहीं है वह जो रिस्टूर नहीं चलेगा तो अब से डॉट नेट कोर आ गया है लेकि उसके में प्रानी बात करता हूं तो इसे मतलब यह के अब पाइफन पर हम काम कर रहे तो उसमें भी कोई इस्टम का शूरी नहीं है कोई अपरेटिंग सिस्टम का शूरी है हर अपरेटिंग सिस्टम में हमारा सॉफ्ट्र डेस्ट्र अप्लिकेशन होगी वह चल जाएगी और वेप तो खिर वैसे भी नॉर्मली हमरे पास जो है वह चली जाती ब्रावजर पर Python has a simple scientist similar to the English language and is a scientist very simple and easy. सबस्क्राइब में in the next recording में जैसे programming start करूंगा तो आखों में बताओंगा कि बिल्कुँ simple तरीके समस्पे काम होता है. ये दो को एकम चैब करता है और फेक क्ई में प्रोगर्म एक रख कहन species अफे स्फेलि Ey tvåmir टायण करता है। बहुत लंबी घ्र और में चोड़्श टेड करता हूं जावा के साथ तो अगर एक कोड हमारा दस लाइन का होता है तो पाइफन में बामश के तीन से चाल लाइन के अंदर वही काम हो जाता है और उसका पुड़ा जाता है क्योंकि इसके बिल्टन फंक्शन इतने सारे है बिल्टन लाइबरियरी से इतनी ज्यादा है कि हम इसको आउपूड आजाता है कुछ नंबर जोड़ा कोड करने की जरूत नहीं कोई कलरी बेकर कैश्यू नहीं है कोई एंड सब लिखने की जरूत नहीं है आटमेटली जो है वो जो है वो सारा काम हो जाता है कम से कम कोड में हो जाता है पाइफन रॉन जान दा इंटरप्रिटर सि बूर्ट बनाते है उस्साथ में जो बनाते है और साथ में खानष रागिया दोव्झे साथ में बनाते हैं सेचाट मेरे कौनसेपड अगया हैं हम procedure बना की काम कर रहे होते हैं तो इसमें सारा काम जो होता है प्रोसेजर वे में भी कर सकते हैं और फंक्शनल वे में भी इस पर हम काम कर सकते हैं पिर आजए थे पाइफन की इस्टॉलेशन अब आई तिंक मेरे खाल से आप लोग पाइफन का स्कोप समझ में आ गया होग निई प्रोगामरन आना चाहते है तो आप अची लाइज की और आगर आप किसी लाइंग्विज पर होते हुए इस पर आना चाहते हैं तो बहुत असाल है क्योंकिक एड़ आपके बस रहेगी और यह लेग्ज भी आपके सम्झेश भी आपके समने रहेगी कोई आप मुशक simple python.org के website है मैं आपको से लगे जाता हूँ इस पर तो उतका मुश्किल नहीं है आपने यहाँ पर आपके अपने लिग दिया python.org तो वेबसाइट आजाएगी है मेर पस python.org की और इसमें डिरेक्ली आपने डाउन्लोड का बटन प्रेस करना है तो आपके बस जो है इसका आप इसका लेटन के लिए प्रेस। वरजेन है जो आज कीडिन का लेटन वर्जेन है व आपका 3.7.4 का है आपने डाउन्लोड कर देना है यह जाएगा शोटी से अप्लिकेशन हैं मबस के अनदर है और इसके बाद छेसे नेक्स करेंगे तो आप आजस्टनी से पैटन को जो की किसी ацион न से कर सकते हैं. अगर कि सuerdo पर किसी की कृoter करता हूं छायते है यह हैं चैज 18 करते हैं जासे करता हूं आ कि इस अपने कि आपको अच्छे करना हुआ है क्यूंदर चुछ केंदर इसके नदर इसके राइच संधूलेशन भी हो जाएगी मिनुंट म Richardson आफे कि मुझे कोड लिखता है अब कि मुझे कोड लिखता है उनके कोड पर लिखता हैं ऊपके लेख कोड़ भी में में नौट पेर हो जाता है काम करना और विजुल स्टूडियों पर काम करते हैं तो हम पर इंटेलिसेंस आते हैं साथ में अप्लिकेशन कंपाइल हो जाती है तो हम एक आई डी यह सब आई डी सॉफ़एर है यह आई डी यह निस्ट है जाग के पास जो है इंटीग्रेटिड डेवलिपमेंट एक ऐसा सॉफ़एर जिस पर रहते हुए हम सॉफ़एर करते हैं तो वह आई डी सॉफ़एर किलाता है अब पाइथन का कोड लिखने के लिए जो आई डी से हैं बहुत सारी है बीस ही हो है आई तिंक मुझे याद भी नहीं है कि इतनी ज्याद है उसकी आई डी है जो कि पा इसकोड और नेट बीन पर लिख सकते हैं लेकिन इसकी जो फेमस है टॉप फाइव पाइथन आई डी से हम डिसक्स करूंगा अगर आपको नेट बीन ने उस पर काम कर सकते है विजल स्टूडिय आपके वाद नाइटीन तो नाइंटीन ने वह उसक्ता है और अगर आगर आ हमस है आपके ओपन सोर्स है फ्री आफ कोस्ट है आप इसको समार कर सकते हैं और डीटा साइंस के जो है वो लैवरिरिस के अंदर मौज़ूद होती है पाइचार्म यह बैसिकली जो है वह आगर मैं एश्टीमल का कोड करना जाता हूं वेबसाइट बनाना चाहते हैं और हम के साथ हम इसको भी इसको यूस कर ना जाते हैं या करते हैं तो प्र पाइचार्म इसको सपोर्ड करता है आपको यह लग आउंसिक पाइटय। इसके लावा थोनी के नाम से आपके पास है वह आपके पास यह होते हैं साइंटेक्स के अंदर अच्छे हैं डीफंगिंग ऑप्शन अच्छे होते हैं अच्छे होते हैं अच्छे होती है एटॉम के नाम से जो कि फास्ट होता है सिंक्रोनाइस करता है और बैसिकली रिपोज अगर आप student है आप university में बढ़ रहा है तो पर आप Jupyter Notebook की आप रिक्वार होगी क्योंकि जो आप आप विजुलाइजेशन चाहते हैं उसकी लाइबरी से आप चाहते हैं इस पर चल जाए वहीं पर आपको ग्राफ भी आउट पुड़ा जाए वहीं पर डिस्प्ले भी सब चीजी आ जाए तो फिर इस पर पस के लिए Jupyter Notebook होती है तो मैं आज की जो सीरीज के अंदर पहले म पूरी सेरीज में पाइथन में जो ट्रैनिक दोंगा इस में क्या क्या कराऊंगा मैं सब से पहले पाइथन की कोर कराऊंगा यानि हम जो है वो वेरिवल्स, फॉंक्श्यंज, एर्य, लूप, हम पहले कोर करेंगे लोग बाहिए पाद मैं आपको लेकर आऊँगा डेटा सा साइस के जो हम प्रोल्स है और उसके बाद फिर लास्ट में में आपको लेकर आऊँगा डेस्टोप अप्लिकेशन और फिर वेव अप्लिकेशन पर लेकर आऊँगा जिसके लिए हम डेटाबेस को कनेक्शन करेंगे हम इसमें माईस्कुल करने कर सकते हैं आच यह बात भी पत सारे सपोर्ट करता है माई-पाइथन को उन में से किसी को भी आप करने कर सकते हैं तो मैं नर्मलि या तो माई-चूल पे इसकोई सेर्वरक भी आपकर लिए करने करके दिखाऊंगा तो यह देखते रहें मिरी सीर्स को देखते रहें पहले हमने कॉर पढ़नी है लाज जो सीरीज वही है कि अगर एक नहा प्रोग्रामर आता है तो उसने कैसे चलना है उससे किसी भी लेंगवीज प्याद तो उसकी खोर को पढ़ना होता है पिर जब आता है वह पर पढ़ लिया तो फिर जी यूई पर आता है यहां पर जोई डीटा साइंस की यूज़ाई से उज़ अधर तो यह सारी चीज़ें हमने अपने स्कूर्स के अंदर करना है तो मैं जो इसमें दो आइडीज है जो पर यूज़ करूंगा एक में करूंगा जूपीटर नॉट बुक को जो मैं आज से स्टार्ट करूंगा नेक्स्वे मेरी ट्रैनिंग होगी इसमें जूपीटर अगर तो यह से स्टार्ट करूंगा तो इसमें दो आइडीज को जूपीटर नॉट बुक पर काम करेंगे अगर कोई भी कमेंट्स हो तो आप मुझे को बात क्लिया करनी हो जा कोई भी आपको ट्रैनिंग रिक्वाइड हो चिसी पाइथन में या किसी भी एक्सवाइजर कि तो अगर किसी बार में आपको कोई भी ट्रेनिंग रिक्वाइड हो तो मैं हर दफा बोलता हूं कि आप मुझे लिखें मैं आपको ट्रेनिंग करके आपको दूंगा और अगर मेरे चैनल पसंद आए तो उसका सब्सक्राइब जरूर करें तक आप जो है वो इसके लिए बेल कपड़नी प्रेस करें तक आपको मेरी नोटिफिकेशन नहीं रिक्वाइडिंग की नोटिफिकेशन भी आपको आती रहे तो फिर नेक्स्ट रेनिंग में शाला हम पाइफन की प्रोगामिंग इस्टार्ट करते हैं